नमस्कार, आप देख रहे हैं AB Star News और मैं हूं आपके साथ कनिष्का रेक्सवाल। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश में पीएम गरीब कल्याण योजना के लाभार्थियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात की। इस दौरान उन्होंने कहा कि सरकार के संकट के वक्त गरीबों को प्राथमिकता दी और गरीबों के भोजन और रोजगार की चिंता की। उन्होंने कहा कि योजना से कोरोना काल में बड़ी राहत मिली थी और योजना से देश की बड़ी आबादी को फायदा भी पहुंचा था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि पीएम गरीब कल्याण योजना से अस्सी करोड़ लोगों को लाभ मिला है और सरकार गरीबों की जिंदगी बेहतर बनाने के लिए लगातार काम कर रही है। यूपी में चुनाव को लेकर सभी पार्टियां जोर आजमाइश पर जुटी हुई हैं। इस कड़ी में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा दो दिन से यूपी दौरे पर हैं। वे लखनऊ और आगरा में पार्टी के कई कार्यक्रमों में हिस्सा लेंगे। यूपी के चुनाव से पहले जेपी नड्डा के इस दौरे को अहम माना जा रहा है। उम्मीद जताई जा रही है कि यूपी मंत्रिमंडल विस्तार के फैसले को लेकर आज अहम दिन हो सकता है। जेपी नड्डा के साथ बैठक में इस बात पर मुहर लग सकती है कि यूपी में मंत्रिमंडल विस्तार होगा या नहीं। टोक्यो ओलंपिक के पंद्रहवें दिन गोल्फर अदिति इतिहास रचने से चूक गई और भारत की झोली में एक मेडल आते आते रह गया। भारत की अदिति अशोक खराब मौसम के प्रभावित चौथे दौर में तीन अंडर अड़सठ का स्कोर चौथे स्थान पर रह गई। बता दें कि अदिति ने सुबह दूसरे नंबर से शुरुआत की थी, लेकिन वो बाद में पिछड़ गई। पोर्नोग्राफी केस में जेल में बंद raj kundra को बॉम्बे हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है। कोर्ट ने raj kundra और रेयान थोरपे की उन याचिकाओं को खारिज कर दिया दिया है जिसमें मजिस्ट्रेट अदालत के रिमांड आदेश को चुनौती दी गई थी और तत्काल रिहाई की मांग भी की गई। पुलिस ने हाईकोर्ट में दलील दी थी कि मुंबई क्राइम ब्रांच ने इस साल फरवरी में दर्ज मामले की जांच में raj kundra सहयोग नहीं कर रहे थे और उन्होंने सबूतों को नष्ट कर दिया था और दलील दी थी कि सी आर पी एफ की धारा इकतालीस ए के तहत उन्होंने नोटिस का पालन नहीं किया था।
भारत में कोरोना के नए मामले पिछले कई दिन से चालीस हजार से ज़्यादा बने हुए थे, जिसमें कमी आई है। पिछले चौबीस घंटों में कोरोना के अड़तीस हजार छह सौ अट्ठाईस नए मामले सामने आए हैं। इस दौरान छह सौ सत्रह लोग कोरोना के आगे जिंदगी की हार मान चुके हैं। वहीं चालीस हजार लोग कोरोना से ठीक हुए हैं। कोरोना के रिकवर होने वाले लोगों की संख्या तीन करोड़ उन्नीस लाख पंद्रह हजार आठ सौ इकसठ है, जबकि कोरोना की वजह से चार लाख सत्ताईस हजार तीन सौ इकसठ लोगों की मौत हो चुकी है। तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। फिलहाल के लिए नमस्कार।